हेलो अब्रिवन, डेली ग्रोचेरल में आपका एक बार पुना स्वागत है आज हम लोग देखेंगे ITR1 को किस प्रकार से फाइल करते हैं और किन किन के लिए ITR1 होता है इसके बारे में हम लोग पहले डेटेल में चर्चा करेंगे उसके बारे में पूरा टॉटोरियल देखेंगे किस प्रकार से हम इनकम टेक्स रिटरन को फाइल करते हैं ITR1 को फाइल करते हैं तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि जिनकी इनकम जो सरकारी कर्मचारी है और जिनकी इनकम 50 लाग इनकी 50 लाग से कम है और साथ ही 50 लाग से कम है और ये एक प्रोपर्टी एक हाउस प्रोपर्टी से इनकम लेते हो या ब्याज से इनके पास इनकम आती हो या किरसी से समंदित 5000 रुपए तक की इनकम आती है तो ये उनके लिए है तो मुकरूप से अगर कैम तो सरकारी जो कर्मचारी होते हैं उनके लिए ये ITR1 form है उन्हें इसे fill करना होता है यदि कोई company चला रहा है कोई factory चला रहा है तो उसके लिए ITR1 बिलकुल भी नहीं होता है तो शुरू करते हैं इस वीडियो को कि जो ITR1 है वो सरकारी कर्मचारी किस प्रकार से आशान से steps मे इसको घर पर ही स्वयम फाइल कर सकते हैं इससे पहले 26AS का क्या मतलब है इसको क्यों चेक करना चाहिए ITR1 भरने से पहले इसके बारे में हम एक वीडियो आलवेडी बना चुके हैं उस वीडियो का लिंक इसके description में इस वीडियो की description मिल जाएगा उहां से जाकर के उसको जर रहें और एक बात याद दिलाना चाहूंगा कि आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जरूर जोइन करने क्योंकि उस पर important वीडियो के links मिलते रहेंगे साथ ही जो important PDF होते हैं जिनका प्रयोग करते हैं वो भी आपको वहीं पर मिलते रहेंगे तो शुरू करते हैं सबसे पहले हम Google Chrome को open कर लेते हैं Google Chrome को आप open अपने PC पर भी कर सकते हैं mobile से भी आप यहाँ पर कर सकते हैं तो हरा Google Chrome open हो गया अब हम यहाँ पर सर्च बार में जाएंगे और सर्च बार में लिखेंगे income tax income tax India e-filling.gov.n यह website आपको यहाँ पर सर्च बार में नोट करनी है या फिर आप हमारे इस वीडियो के description में भी यह website पाएंगे वहाँ से click करके आप सीबे इस website पर जा सकते हैं तो यहाँ से go करेंगे यानि कि सर्च होने लगेगा और सर्च हो करके यह page आपके सामने आ अब यहाँ पर हम देखेंगे इसमें लिखा है who can file ITR1 for assessment year 2020-21 तो इसमें लिखा है resident individuals having total income up to 50 लग रुपए from the following sources जिनकी जो income है जो residents है उनकी income 50 लाग से कम है वो लोग इसको भर सकते हैं इसमें यह लिखा हुआ है अब income कहां कहां से होनी चाहिए यह देखिएगा पहले नम्म लखा income from salary या pension से होनी चाहिए income from one house property से होनी चाहिए income from other sources से होनी चाहिए जैसे कि interest है व्याज जो मिलता है और agriculture से income up to 5000 रुपए यहाँ से यदि आपकी income हो रही है तो आप ITR1 भरने के लिए available है उपलब्द होन चाहिए यहनि कि आपके लिए आवश्यक है कि आपको ITR1 भरना है लेकिन यह total जो income है वो मिला करके 50 lakh से ज्यादा नहीं होनी चाहिए 50 lakh से ज्यादा नहीं होनी चाहिए चलो अब हम चलते हैं कि इफिलिंग की और इफिलिंग से पहले फिर से एक बार याद दिला दूं कि इफिलिंग करने से पहले आप अपना 26ES फॉर्म जरूर चेक कर लें 26ES अब इसको कैसे चेक करना है इसके बारे में हमने डिटेंड इसका लिंक इस वीडियो की डिसक्रिप्शन में मिल जाएग अब यहां पे हम देख रहा है यह देखिए registered user जो already registered है वो यहां पे login करेंगे अब login करने के लिए यदि आप registered नहीं है तो आप registration पहले करें उपर register yourself लिखा हुआ है यदि आप नए है तो register yourself यहां से कर सकते हैं उसमें जो भी information मांगी जाए आप उसको fill कर सकते हैं यह आप registered हैं लेकिन आपको password पता नहीं है अपना कि किस प्रकार अब यहां पर चूंकि login करके पहले हम पेज पर चलते हैं क्या क्या मागाता है यहां पर login के लिए तो login के लिए यहां पर user ID मागी जाती है password मागा जाता है और शाथी capture यह text को भरना होता है तो user ID में आपको pen number बनना होता है बताना चाहूंगा pen number और password आप खुद generate करते हैं खुद बनाते हैं जब आप register करते हैं या आपने किसी और के दुवारा ITR पहले years में file करवाया है तो उसको पता होगा यदि वह भी पता नहीं है तो आप forgot password कर सकते हैं इसमें ही option है और इसका भी तरीका आपको पिछले जो मैंने 26AS के बारे में जब login करके दिखाया था तो वहाँ पर forgot password कैसे करेंगे उसके बारे में हमने detail में बताया है तो इस वीडियो को आप इस वीडियो के description में जाके देख सकते हैं तो शुरू करते हैं सबसे पहले हम entry करने के बाद में password डालने के बाद में login होकर एक new page पर open होकर आ जाएंगे अब यहाँ पर हमें बहुत ही क्या क्या important points देएं सबसे पहले हो देख लेते हैं यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा welcome करके उसके बाद में logout option वहीं पर होगा login का आज का last login का date पर नीचे पड़ा होगा और उसके बाद में यह points आपको मिलेंग लेकिन 26 AS जरूर देखना है जिसको आप पिछले वीडियो से देख सकते हैं अब यहाँ पर e-filling के लिए यह देखो यहाँ पर यह क्लिक हो रहा है जो e-filling of income tax return यह लिखा हुआ है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे वैसे एक आपके साम नया पेज उपन होगा अब यह नया पेज आ गया यहाँ पर क्या होगा सबसे पहले आपका pen number लिखा होगा लेडी आपको लिखने की कोई आप सकता है यहाँ पर नहीं उसके आदें assessment year को आपको शुनना होगा यह से अभी assessment year 2020 से उसको मैंने select कर लिया उसके बाद में ITR कौ original और revised इसको क्लिक करना पड़ेगा उसके बाद में mode of submission गया होगा prepare and submit online तो यह क्लिक करना होगा तो यह entry जब आप कर देंगे उसके बाद में नीचे आएगे जब नीचे आएगे तो यहाँ पर यदि आप पहली बार भर रहे हैं तो यहाँ पर यह कोई line नहीं आएगी लेक इसको सही कर लें यदि कोई उसमें problem है तो उसको सही कर लें उसके बाद में continue नीचे लिखा हुआ है हम continue पर क्लिक करेंगे तो जैसे continue पर क्लिक करेंगे एक डायलोग बॉक्स आएगा यहाँ पर लिखा हुआ है online प्लीज चेक दा प्रे फिल्ड डेटा विफोर सब्मेटिंग दा फॉर्म जो पहले से फिल्ड डाटा है इनके आपका address बगेरा जो भी है उसको पहले चेक कर लें उसके बाद में करें इनसे और उपलें उसके बाद एक छोटा सा यह points आ रहा है इस पर हम टिक करते हैं और इस पर टिक करेंगे टिक करने के बाद में continue करेंगे continue करते हैं तो यह नया page यानि कि e-return file जो हमें करना है उसका पहला page यहाँ पर open होकर आ जाएगा यहाँ पर पहले page में instruction दिये गए है उनको आप पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं जो भी इसमें instruction है अब क्या करेंगे यहाँ से नीचे जाएंगे और यह जो arrow का वटा नारा यही से आप next next करते चले जाएंगे चलो next करते हैं दूसरे page पर पहुँचेंगे तो जैसे दूसरे page पर पहुँचेंगे तो यहाँ से यह form के बारे में detail सुरू होता है तो इसको अब हम ध्यान से देखेंगे तो सबसे पहले इसमें क्या होगा कि आपकी जो information है personal information वो दी हुई है यदि कोई information इसमें गलत है तो आप उसको सोयम सुधार सकते हैं उसको सही कर सकते हैं आपका address वगेरा सब कुछ इसमें दिया हुआ है अब यहाँ से आपको करना क्या है nature of employee दो तीन points को new तरीके से select करना है जैसे nature of employment यहाँ से आप इसको click करेंगे इनमें दो तीन option आएंगे central government, state government, publish sector undertaking, pensioner या फिर other जिसमें आप क्या है उसको select कर सकते हैं यहाँ पर हम state government से हैं तो यहाँ पर state government को click कर लेंगे उसके बाद में यहाँ पर फिर आपको next जो 820 है nature of employment की नीचे वाला point उसमें filled us और filled in response notice इसके बारे में हमें कुछ नहीं करना है अब यहाँ पर आएंगे यह point जो लिख हुगा है filled us अब यह आपको revise करना है या original भरना है उसको click करना है तो यह हम क्या है before due date और पहली बार भर रहे हैं इसलिए यहाँ पर यह option चुड़ा जाएगा 1391 on और before due date अब उसके ध्यान से देखनी के आप सकता है are you are you feeling return of income under 7th proviso to section 1391 but otherwise not required to furnish return of income not to fill only if a person is not required to furnish a return of income under section 1391 but feeling return of income due to fulfilling one or more conditions mentioned in the 7th proviso तो यहां से वस एक point आपको याद रखना है यदि आपकी income जो है एक करोड या जिससे अधिक बनती है तब आपको यहाँ पर yes करना है otherwise यहाँ पर आप no कर दें तो यहाँ पर हम no करके आगे बढ़ते हैं जब no कर देंगे उसके बाद में आपको कोई यहाँ पर fill नहीं करना पड़ेगा लेकिन यहीं आप yes करते हैं तो आपको देखो यहाँ पर fill करना पड़ेगा तो यह कापी कुछ है लेकिन एक करोड से यहीं कम है आपकी income main point आप पकड़ेगा तो आप यहाँ पर no कर देंगा उसके बाद में नीचे आते हैं नीचे आपको कुछ भी नहीं करना ह अब यहाँ पर save draft करना है हर page की बाद में आप save draft जरूर कर दें जब एक page आपका complete हो जाए तो save draft यह आप करते हैं तो आपका data save हो जाए उसके बाद में वही arrow वाले tick पर next कर देंगे फिर उपर से देखेंगे आप आपको यहाँ पर क्या करना है यहीं से अच्छे से समझना होगा अब यहां से आपको यह करना है कि यह जो 171 है इसमें आपको क्या लिखना होगा इसमें आप अपनी शेर ली लिखिएगा जो form 16 के according दी गई है या फिर उसमें कम जादा है तो उसको भी आप नोट कर सकते हैं जादा कर सकते कम कर सकते तो इसमें आप चलो मैं ऐसा ही लिखने रहा हूं जो कि यहां पर मैं कुछ करने रहा कि मैं अल्रेडी फिल कर चुका हूं अपना तो यह पॉंच लाग रुपए मैंने शैली लिख दी तो पॉंच लाग जब आप सेली लिखिए और साथी नीचे भी फिल हो जाएगी जहां भी आवश्यक होगी यह आपको कोई allowance मिलता है तो उसको आप यहां से select करके उसकी राशी भर देंगी तो यहां पर हमें कोई ऐसा allowance नहीं मिलता है जिसके बारे में हमें भरना हो अब यह भी जानकारी allowance आपको मिलता है या नहीं मिलता कितना रुपए मिलता आप फॉर 16 को पासम रख लें उसमें देखते च अब यहां पर यदि हमें नहीं मिलती है हमें नहीं मिलता है ऐसा कुछ तो आम इसमें कुछ भी नहीं बारेंगे अब नेक्स्ट आगे चलते हैं तो नेट सेलरी हमारी वही रहेगी क्योंकि यहां पर कुछ भी आमें नहीं मिलता अब इस्टेंडर्ड डिडेक्शन यहां पर बहर के आ जाएगा यहाँ पर आपको कुछ भी करने की आवसकता नहीं है पचास जार रुपए जो standard deduction है वो automatic यहाँ पर भर जाएगा अब नीचे चलेंगे अब यहाँ पर देखते हैं house property की अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं तो यह जो house property लिखा हुआ है इसको समझ ले type of house property यहाँ से आप select कर सकते हैं तो type of house property में self occupied, let out, deemed let out जो भी आपका हूँ मैं self occupied हूँ और तो इसको let out यह आप किराए पर दिये हैं तो इसको आप दूसरा भर सकते हैं self वाला है तो हमने self बढ़ दिया इसलिए यहाँ पर हमें कुछ भी अब नहीं बढ़ना पड़ेगा अब इसके बाद में next नीचे आते हैं और यहाँ पर अब हम देखते हैं क्या करना है income from other sources income from other sources जांसे भी आपको income हुई है अब वो कौन कौन से हो सकती है interest from saving हो सकती है interest from deposit जो bank को post office में आप deposit करते हैं interest from income tax refund हो सकती है या family pension family pension हो सकती है और उसके बाद में any other भी हो सकता है तो इसमें जिससे भी जैसे saving account से आपको मान के चले interest प्राप्थ हुआ है तो यहाँ पर आप उसको enter कर दे मालो मुझे 2000 रुपए saving account से प्राप्थ हुए तो मैंने इसको इंटर कर दिया अब जब आप इसको इंटर करेंगे तो यहाँ पर add हो जाएगा और आपकी salary यह बढ़ जाएगी 45 लाग 52 जार यहां से हो गया अब यहाँ पर हम आते हैं असी सी के तहत आप हम लोग देखेंगे जो भी असी सी में आप असी सी के अंतरगत जो आपने savings की है बचत की है उसको हम यहाँ पर इंटर करेंगे तो यह life insurance Defective Annualty Contribution to Provident Fund PPF यानि की subscription to certain equity shares में डालते हैं Deventures ETC इनमें यह दिये डालते हैं आप उसकी रासी को यहाँ पर इंटर कर सकते हैं तो यहाँ पर यह टोटल जो बनेगा आपका यहाँ पर डेड़ लाग रुपए तक आप सेव कर सकते हैं यहाँ पर हमने जो सेविंग की है वो 1,15,000 रुपए मान के चलिए हमने की है तो यहाँ पर वो पूरा लिखके आ जाएगा तो 1,15,000 मैंने इसमेंटर कर दिया और उसके राद में यहाँ पर यह टोटल हो गया असी सी सी त्रपल सी पेमेंट रिस्पेक्ट टू पेंशन फंड में यदि आपने कुछ डाला है तो उसके लिए है असी सी सी डी बन वी कंट्रिविशन टू पेंशन इसकीम ओफ सेंटरल गवर्रमेंट यहाँ पर यहाँ पर यदि आपका अंपीएस कटता है या पैंशन के रूप में आपका कटता है कुछ भी तो हमारा एंपीएस ज्यसे कटता है तो इसकां इसमें एंटर कर देंगे यानिए कि पर बन वी ay canemie एक यहाँ फो बी आपका कटता है शोबसती है आपको चुट है वो 50,000 रुपए तक मिलेगी आप हमारा 55,000 रुपए जैसे कटा है तो हम इसमें 55,000 रुपए लिखेंगे लेकिन चूट आपको 50,000 मिलेगी यह देखो यहाँ पर लिख करके आ गया तो यह इतना भर गया है उसके बाद में और देखते हैं क्या important है अब यहाँ से the health insurance अगर आप लेते हैं तो यह काफी कोछ है इनको आप पढ़ सकते medical department किसे मतलब यह दी आप छूट लेना चाहते हैं आप interest loan के according higher education के लिए लिया है उसके लिए छूट चाहते हैं तो वहाँ पर आप कर सकते हैं अब जो हमने वे आज अभी saving account का भरा था तो 80 TTA अब दू चीजें हैं इसमें interest on saving bank account in case of other than resident senior citizen other than resident senior citizen को छोड़ करके और दूसरा जो option है वह interest on deposit in case of resident senior citizen तो यदि आप senior citizen हैं तो 80 TTA में आप ब्याज में छूट ले सकते हैं और 80 TTA में interest saving bank के account पर जो आपको ब्याज मिलता है उस पर ले सकते हैं other यदि आप senior citizen नहीं है तो हम senior citizen यहाँ पर नहीं है तो हम 80 TTA में ब्याज को भर देंगे यहाँ पर 10,000 रुपए तक की छूट मिल जाती है अब हमने जो भरा था ब्याज वो कितना भरा था 2000 रुपए उपर देखना पड़ेगा तो 2000 रुपए हमने वरा था 2000 यहाँ पर वो भर दिया तो यहाँ पर हमें उससे अब छूट मिल जाएगी यहनि कि माइनस हो जाएगा तो इस प्रकार से और भी जो भी आप छूट चाते हैं आप योग हैं छूट के तो उनको आप इसमें इंटर कर सकते हैं अब इसके बाद में हमारे पास यदि आप इन नेचर अग्रिकल्चर से यदि आपको कुछ मिलता है अग्रिकल्चर इनका 5000 रुपए तक इसमें सकते हैं नहीं तो आप हम नीचे आएंगे अब यहां पर यह ओटोमेटिक सब कुछ आजाएगा यहां से आपको कुछ भी करने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी आप सेव ड्राफ्ट पर जाएंगे और यहां से सेव कर देंगे सेव करने के बादे फिर एरो का निशान क् इसमें क्या बारना अब यह देखते हैं यह यह डिटेल होता है यह ट्वन्टी सिक्स एस फॉर्म का होता है जो मैंने पहले भी बताया है तो यह अल्रेडी मेरा जो टीडियस कटा हुआ है वो लिखा है और जो सेलरी इसमें बन रही है इनके अनुसार फैनेस डिपार्टमे किया है तो उसका आप डेटेल यहां पर भार सकते हैं और यदि नहीं किया है तो आपको कुछ नहीं करना सेव ड्राफ्ट करना है और नेक्स्ट बटन पर फिर आगे बढ़ जाना है अब इसके बाद में यहां पर देखते हैं यहां पर क्या करना यहां भी कुछ नहीं करना बस यहाँ पर यह लिख के आगया मेरा कोई भी टेक्स नहीं बन रहा था और यह मुझे 7,240 रुपई refund होने यहाँ पर यह लिखा हुआ है तो इस प्रकार से आपका भी जतना refund होने को हुगा वो लिख करके आजाएगा अब आप return किस में चाहते हैं उस account को यहाँ पर note कर सकत हैं हमारा already note है तो हमें यहाँ पर करने की कोई आप सकता नहीं है मैं इसी account में refund चाहता हूं अब नीचे आते हैं नीचे आने के बाद में यहाँ पर अपना detail अपना नाम और select by self है यहाँ पर करना पड़ेगा तो self कर दिया और इसके बाद में place आप लिख सकते हैं जो भी ल आपको जो return जाखिल कर देंगे उसके बाद में आप किस फरकार से verify करना चाहते हैं वो उसके बादे बारे में यह तीन point है जो भी आपके लिए valid हो उससे आप कर सकते हैं जैसे आपका आधार card में mobile number लगा है तो सबसे best होगा I would like to verify letter within second number second number इसमें आप कर सकते हैं या फिर आप इसकी copy निकाल करके जो itr 5th row normal speed post से आप भेज सकते हैं इसमें लिखा हुआ है उसकी copy आप यहाँ पर इसको save कर देंगे save करने के बाद में फिर next पर चलेंगे अब आपको यहाँ पर कोई ऐसे important points नहीं है हाँ एक तो points हैं जिसको आप यहाँ पर चूट ले सकते हैं लेकिन यहाँ पर तो वही पिछले वाले हैं उनके बारे में next पर चलेंगे next पर चलने के बाद में यहाँ पर यह चूट आपको मिल सकती है यदि आप लेना चाहते हैं Whether you or any of your family member excluding parents is a senior citizen अगर आपकी परवार में या आप senior citizen हैं तो उसके लिए आपको यहाँ से claim कर सकते हैं अब वो claim क्या क्या कर सकते हैं वो देख लेते हैं आप self और family के दुआरा कर सकते हैं मलब health insurance के लिए health check-up के लिए जो आपने खर्च किया उसके लिए health insurance self और family senior citizen मलब आ आप यह check-up बगेरा के लिए आप claim कर सकते हैं तो यहाँ से आपको select करना होगा yes यदि आप yes करेंगे तो यहाँ पर आपको claim करने के मैं claim करेंगे तो उसमें छूट मिल दागी या फिर मैं not claiming कर रहा हूं यहाँ नहीं कर रहा हूं तो not claiming कर देंगे और उसके बाद में फिर यहाँ पर देखिए और एनी वन ओफ यॉर फिरेंट इजी सीनियर सीटीजन सीटीजर है यहाँ नहीं है यहाँ पर याँ नो claiming of parents नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर यहाँ कर सकते हैं तो यहाँ जब आप कर देंगे तो यहाँ पर दो तीन points में आपको छूट मिल इंसूरेंस में मिल जाएगी चेक अप में मिल जाएगी जो parents आपकी सिटीजन हैं यहाँ चाहते हैं तो आप इसमें भर सकते हैं उसके चाहते हैं और यहाँ पर क्या करना detail of donation of scientific research and ruler development इसके लिए यह आपने donate किया तो आप उसको entry कर दें और उसके बाद में save draft करेंगे save draft करने के बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है preview and submit इस पर आप click कर देंगे preview and submit पर click करेंगे तो यहाँ से तो यहाँ पर एक points और भरना होगा इस यह लिखके आ रहा है तो जब आप submit करेंगे और यही कुई problem उसमें आ रही पूरा नहीं बढ़ा है तो उसमें already इसमें कुछ न कुछ आ जाएगा इस और नो इस प्लीज फिल दा सेडूल अगर आपने एक चार दुवाजार वीश चोथा महिना का मतलब है जनवरी फरवरी मार्च एप्रेल यहनी एक अप्रेल से लेके 31 जुलाई तक यदि आपने कुछ भी इसमें किया है तो आप उसको yes or no में आपको करना है तो आप यहां पर yes or no कर सकते जो भी आपको लगे यह करने के बाद में पुन्हा में यहां से प्रवियू एंड समिट करेंगे तो जैसे ही करेंगे वैसे आपका यह लिख करके आ जाएगा अब यहाँ पर यह लिखके आ रहा हूँ गया रेडी मैं कर चुका हूँ इसलिए प्लीज स्लेक्ट एट लीस्ट बन एकाउंट इन फिच यू प्रिफर टू गेट यूर रिफंड बेंक डेटेल इन टेक्स पेट यह लिखके आ रहा हूँ तो इस प्रकार से आप अपना पूरा यह भर सकते हैं और भरने के बाद में उसे सब्मिट कर सकते हैं तो जब आप सब्मिट करेंगे तो यह सेव हो जाएगा और यहाँ पर इस प्रकार का यह फॉर्म बन जाएगा अब इसे आप पूरा एक बार चेक कर सकते हैं चेक करने के बाद में यदि कोई इसमें मिश्टेक है तो आप उसको सही कर सकते हैं और सही करने के बाद में आप इसे फाइनल सब्मिट यहां से दे सकते हैं तो हम आल्रेडी भर चुके हैं इसलिए इसको फाइनल सम्मिट नहीं करें तो उम्मिद करता हूँ इस प्रकार से आप सहज ITR1 को आसानी से घर पर भार सकते हैं वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद